आप सभी लीडर्स को नमस्कार, जय हो गो डायमंड, भारत माता की जय हो, सेफ साहब की जय हो, आप सभी लीडर्स की जय हो। आ, मैं AMRISH GAJMER वेस्ट बंगाल का रहने वाला हूँ, फ्रॉम इंडिया, और as a safe shop business में डायमंड लीडर हूँ। और आप सभी को आज की सुबह की सात बजे की ट्रेनिंग पर आप सभी को स्वागत करता हूँ। दोस्तों, हम सभी आ, सुबह के सात बजे ट्रेनिंग पर यहाँ पर आने का हम सभी का उद्देश्य एक ही है, सीखना, लर्निंग पर फोकस करना। और फिर मैं आप सभी को याद दिलाना चाहूँगा कि 24 घंटा आपके पास है और उसमें से एक घंटा जो समय हम रोज सीखने के लिए निकालते हैं तो हम अपना DREAM लेवल को हम बहुत बड़ी अचीवमेंट पर हम लोग लेके जा पाएँगे दोस्तों। तो यहाँ पर जो हम सीखते हैं दोस्तों, जो चीज़ शुरुआत में हम सीखते हैं वही चीज़ बार-बार हमको दोहरानी होती है और हमें उस चीज़ में एक्सपर्ट होने की आवश्यकता है दोस्तों। चलिए, बहुत बढ़िया। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। और आज, आ, आज थर्सडे है और इस सप्ताह में पूरी टीम जबरदस्त आप सभी ने मिल करके बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया और आप सभी ने बहुत अच्छा अपना मेहनत किए और बहुत सारा सेल्स और क्लोजिंग आप लोगों ने यहाँ से अचीव किया। तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो। और जिन, जिन जिन्होंने अच्छे खासे मेहनत की है उनका चेक बनेगा और चेक बनने वाले आ, सारे लीडर्स के लिए भी एडवांस में आप सभी को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं दोस्तों। तो आज जो टॉपिक में आ, बताना चाहूंगा लक्ष्य के बारे में, है ना, लक्ष्य के बारे में। और लक्ष्य मतलब DREAM, DREAM गोल। आप सभी ने अपना DREAM सेट किए हैं अभी? दोबारा रोज आप लोग अपना DREAM को देखते हैं, सुबह शाम देख रहे हैं? थोड़ा सा हाथ खड़ा करके बताइए, मैं आप सभी को देख पा रहा हूं। सुबह शाम क्या आप लोग अपना DREAM को देखते हैं? चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है। और सुबह शाम इस तरह से रोज अपने DREAM को देखिए और अपने आप को रात को सोने से पहले क्या आप अपने आप को मॉनिटरिंग कर रहे हैं कि दिन में, दिन में किस तरह से मैंने एक्टिविटी, जो लक्ष्य मैंने बनाया, कमिटमेंट बनाया, उस चीज को मैंने पूरा किया कि नहीं किया। तो इस तरह से क्या आप सभी अपना रात को सोने से पहले क्या आ, देखते हैं, आप लोग चेक करते हैं आप दिन, दिन की कार्यकाल एक्टिविटीज को? बहुत अच्छा स्टूडेंट है, हम सभी स्टूडेंट ही है, तो बहुत बढ़िया, सारे चीजों में हाथ खड़ा हो रहा है और बस उस चीज में ही हमें ईमानदारी दिखानी है सारे चीजों में, सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आप सभी को स्क्रीन दिखाई दे रही है?
शुरुआत करते हैं दोस्तों। और शेप्स ऑफ बिजनेस में दोस्तों हमें जो 24 घंटा का रोज रूटीन है, यदि आप फुल टाइमर हैं और बहुत सारे लोग पार्ट टाइमर भी हैं, तो आप और हम सभी को मेन चीज सीखने की क्या आवश्यकता है, है ना। जो DREAM जो लेवल के अचीव करने के लिए जो पायदान है आपका ब्रोंज लेवल, फ्रेशर से जो ब्रोंज आप पहुंचेंगे, सिल्वर बनेंगे, आप प्लैटिनम बनेंगे, फिर आप गोल्ड बनेंगे, हर एक लेवल को आप जो अचीव करेंगे तो उसके लिए जो एक्टिविटीज करनी होती है दोस्तों, जो काम हमें करना होता है, जिसको स्टेप बाय स्टेप हम धीरे धीरे करके हम डायमंड लेवल तक पहुंचे और डायमंड लेवल के साथ साथ हम कैपिंग तक पहुंचे, दो लाख रुपए प्रति वीक और महीने का आठ लाख रुपए महीने कमाने के लिए ऐसा हम लीडर बने और साल का एक करोड़ कमाने वाला लीडर बने। हम सभी का लक्ष्य यही है, बड़ा से बड़ा सफलता पाना। तो वहां तक पहुंचने के लिए जो प्रोसेस है, जो प्रोसेस फ्लो है, तो प्रोसेस फ्लो में जो इंपॉर्टेंट जो पार्ट है आपका सपने का निर्धारण, यानी कि आपका DREAM, जो इस एट स्टेप जो आता है, तो सबसे पहले ही वहां पर आती है दोस्तों DREAM. DREAM का मतलब सपना। तो हमें सपना को जितना बारीकी से हमको यहाँ पर हमको सीखना है कि हम सपना जो है, सपना कैसे हम सेट करें और उस सपने को स्टेप बाय स्टेप हम कैसे पूरा करते जाएं। हम अपना LAKSHYA NIRDHARAN करना आ, हमने यहाँ पर सीखा कि नहीं सीखा, और जल्द से जल्द यहाँ पर हम सभी LAKSHYA NIRDHARAN कर सके, अपना DREAM सेट कर सके और स्टेप बाय स्टेप उसकी एक्टिविटीज को करने के लिए जो है हमें वो सारे एक्टिविटीज को करना होगा, उसमें हमको महारत हासिल करना हम सभी की उद्देश्य है दोस्तों। तो उसी में से आज का जो टॉपिक है और पॉइंट है, फिर दोबारा मैं आप लोगों को याद कराना चाहूंगा सपने निर्धारण का। तो दोस्तों बहुत सारे लोग शेप्स ऑफ बिजनेस में भी जुड़े हैं और बहुत सारे direct selling network marketing company में भी जुड़े हैं, लेकिन एक गलती विशेष लोग करते हैं कि लोग लक्ष्य नहीं बनाते दोस्तों। क्योंकि शुरुआत में ऐसी गलती हमने भी की, अपलाइन के द्वारा हमको भी बताते थे शुरू शुरू में। तो हमने इस बिजनेस में जब ज्वाइन किया था शुरू शुरू में तो एज ए पार्ट टाइम में काम करने के लिए इस बिजनेस को चुना था, लेकिन जब भी हमको सिखाते थे वो सारे चीजें तो हम ज्यादा उतना ध्यान नहीं देते थे, तो बार बार हम गलती करते थे। सपने लिखो बोलते थे, लेकिन हम उस हिसाब से सपने को लिखते नहीं थे, क्योंकि हम आ, इस बिजनेस को में डायमंड तो बनना चाहते थे, लेकिन जो अपलाइन बोलते हैं उस हिसाब से उस चीज को ना हम पूर्ण संपूर्ण मतलब अपना समर्पण भाव से उस चीज को अपनाते नहीं थे। मैं अपना ही खुद का ही मैं अपना बताना चाहूंगा, मैं बहुत बड़ा मतलब गलती किया दोस्तों, दो साल तीन साल तक तो मैंने अपना सपने लिखा ही नहीं दोस्तों। तो इसीलिए मैं नहीं चाहता कि हमारे आने वाले जितने भी साथी है शेप्स ऑफ बिजनेस में आने वाले साथी, तो आप, आप लोग जो मैंने गलती की वो गलती आप लोग दोहराए, और आप लोगों को भी जो आज मैं यहाँ पर डायमंड हूँ तो यहाँ से मैं वीनस बन सकता था, मर्क्यूरी बन सकता था, है ना, यहाँ से क्राउन भी बन सकता था सेम टाइम पर। लेकिन हम जाने अनजाने में बहुत सारी गलतियाँ करते हैं दोस्तों, जिनकी वजह से हम अपनी वो जहाँ हम पहुँचना चाहिए वहाँ तक हम पहुँचते नहीं है। तो उसका एक खास कारण ये भी है दोस्तों, विशेष हम गलती करते हैं कि हम अपने सपनों को हम ज्यादा महत्व देते नहीं है। पाना जरूर चाहते हैं, लेकिन उसको लिखने में और वहाँ तक पहुँचने के लिए जो प्रोसेस है, उस प्रोसेस को हमको अचीव करने के लिए जो हमको फॉलो करना चाहिए, उसको फॉलो करने में हम ना बहुत देर कर देते हैं दोस्तों। तो इसीलिए आइए जानते हैं कि कुछ ऐसे पॉइंट्स है दोस्तों जिसकी वजह से आ, लोग अपना लक्ष्य नहीं बनाते, हम आज सीखते हैं। तो ये जो ट्रेनिंग है ये प्रगति सूत्र से ही लिया गया है और प्रगति सूत्र में लिखा गया सारे के सारी जो सेंटेंसेस है, जितने भी वाक्य है, इसको वहाँ से लिया गया है, ताकि आपको प्रगति सूत्र में लिखे हुए जितने भी शब्द है और वाक्य है उसके महत्व को आप लोग जाने और आप लोग खुद पढ़ करके आप लोग ज्यादा से ज्यादा नॉलेज लें और आपको जल्द से जल्द कोई भी लेवल को अचीव करने में आपको सफलता हासिल मिले दोस्तों। तो सफलता का मतलब जो है दोस्तों, लक्ष्य को हासिल करना है। सफलता का मतलब क्या है? आप जो पाना चाहते हो, आप जो बनना चाहते हैं, जीवन में जो चीज पाना चाहते हैं, तो वो चीज आप अपने जीवन में हासिल करना, ये सभी की एक लक्ष्य होता है दोस्तों। लक्ष्य का मतलब यही है। लेकिन लक्ष्य निर्धारण के नियमित और व्यवस्थित अभ्यास की बदौलत ही हम गरीबी से अमीरी और कुंठा से संतुष्टि तथा सफलता तक पहुँच सकते हैं, है ना दोस्तों। लक्ष्य निर्धारण जो है, हमें जो लक्ष्य निर्धारण करना सिखाया जा रहा है, उसका नियमित यानी कि बार-बार और व्यवस्थित अभ्यास, क्योंकि ये एक बार में होने वाली चीज नहीं है, है ना। तो कोई भी क्षेत्र में आपको यदि एक्सपर्ट बनना है और आपको वाकई में उस चीज में आपको महारत हासिल करनी है, तो उसको आपको बार-बार अभ्यास करना है। इसीलिए इस पॉइंट्स को मैं बार-बार आप सभी के समझ में मैं दोहरा रहा हूं दोस्तों। तो लक्ष्य निर्धारण के नियमित, नियमित मतलब बार-बार, और व्यवस्थित, व्यवस्थित जो आप पाना चाहते हैं उसको व्यवस्थित अभ्यास की बदौलत ही आप बार-बार जब अभ्यास करते हैं, उससे फिर आपको एहसास होगा कि हमारे लिए इस लक्ष्य को लिखना और उससे इसका प्लानिंग बनाना और उसके अनुसार हमको एक्शन करना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारा सपना वहाँ तक हमको पहुँचने के लिए दोस्तों। तो इसीलिए हम सभी अपना प्रयास करें लक्ष्य निर्धारण करने का, और बार-बार आप प्रयास कीजिए, अपना लक्ष्य सपने को लिखिए, अपना सपनों को पोस्टर चिपकाइए, है ना, जहां जहां आपका नजर जाता है चारों दिशा में आपका चेतन अवचेतन मन तक आपको उस बात को, है ना, पहुंचाना होगा। आँखों को, आँखों से देखेंगे तो दृष्टि से आप देखेंगे तो आपके अंदर में फीलिंग्स आएगी, एक विचार आएगा। आप जब लिखेंगे डायरी में, तो उसमें भी आप देखेंगे, पढ़ेंगे तो आपको फिर फीलिंग्स जागेगा। तो इसका मतलब ये ब्रह्मांड भी आपको वो चीज देने वाली है दोस्तों, जो आप बार बार देखते हैं, क्योंकि देखने से ही आपके दिमाग में विचार आते हैं और उससे एहसास बनती है। और जो लिखा हुआ जो लक्ष्य है उसको आप जब बार बार सुबह शाम के टाइम में देखते हैं और अपना मन में चिंतन करते हुए उस सपने को अचीव करूँगा है, इस तरह से विश्वास कर करके जब आप फील्ड में काम करते हैं दोस्तों, तो आपके अंदर में बहुत जबरदस्त ऊर्जा भरती है, जिसकी वजह से आप फिर एक गरीबी से जो है आप अमीरी तक पहुँच सकते हैं और सेफ सब बिजनेस में अजय पंडित सर जैसा बहुत बड़े लेवल तक आप पहुँच सकते हैं दोस्तों। तो उन्होंने भी, उनका भी आप वीडियो आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी तरह से, तरीके से जो है अपने सपनों के बारे में उन्होंने बताया है दोस्तों। वैसे इस मामले में पहिए का दोबारा आविष्कार करने की क्या जरूरत है, लगभग सारे जवाब पहले से ही मौजूद है। जब हजारों लाखों लोग के लिए इस सिद्धांत ने काम किया है तो आपके लिए भी करेगा। व्यर्थ में चिंता करते क्यों हैं, क्यों करते हैं, है ना। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, जो success support system shapes of business में जो आपको यहाँ पर सिखाया जा रहा है LAKSHYA NIRDHARAN करने का, तो हमारे शेप्स ऑफ बिजनेस में ऑलरेडी हम लोग को, हम लोग सभी को यहाँ पर सिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है, लिखाया जा रहा है, आपको बार-बार आपको यहाँ पर एहसास कराया जा रहा है और याद दिलाया जा रहा है कि आप इस तरह से आप अपने सपने तक आप पहुँच सकते हैं। तो हमें अपनी स-, लक्ष्य के प्रति बहुत ज्यादा फोकस होने की आवश्यकता है। हम दिनचर्या में बहुत सारे कामों की वजह से हम अपना ध्यान भ्रमित हो जाता है, जिसकी वजह से हम अपने लक्ष्य पर कभी ध्यान कर ही नहीं पाते, जिनकी वजह से बार-बार फिर हम क्या बिजी रहने की वजह से हम भूल जाते हैं अपना लक्ष्य को देखना। तो इसीलिए मैं एक ही चीज बोलना चाहूँगा दोस्तों, बनी बनाए सिस्टम है और बार-बार आपको एक ही सिस्टम पर आपको सीख करके आप इसी चीज को यदि फॉलो करके आप काम करते हैं दोस्तों, तो आप जरूर एक दिन आप डायमंड लेवल तक पर पहुँचेंगे और आपके सारे वो सपने आपके पूरे होंगे जो आपने लिखा है या संजोया है दोस्तों। ठीक है, तो इसीलिए इस सिस्टम को हमको, हम सभी को इस चीज को फॉलो करने की आवश्यकता है। जिन लोगों की जिंदगी में खुद के लक्ष्य नहीं होते हैं वो हमेशा दूसरों के सपनों के लिए काम करते हैं। इसीलिए जिंदगी में खुद का एक दमदार सपना और लक्ष्य जरूर होना चाहिए। दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, आज शेप्स ऑफ बिजनेस में हम जुड़ने से पहले, आप और हम सभी इस बिजनेस से जुड़ने से पहले कुछ ना कुछ तो हम काम करते थे, जॉब करते थे, चाहे खुद का छोटा मोटा कोई भी काम करते हो, है ना। लेकिन आज मैक्सिमम 90% लोग जो है वो जॉब के ऊपर में आश्रित है दोस्तों, निर्भर है, चाहे सरकारी जॉब हो चाहे प्राइवेट जॉब हो, है ना। तो दोस्तों जब जब हम वहाँ पर काम कर रहे होते हैं दोस्तों, तो हम अपने सपनों को, सपनों के लिए हम काम नहीं कर रहे होते हैं, हम तो अपने जरूरत के लिए काम कर रहे होते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं एक मालिक जब उसके अंडर में 1000 लोग काम करते हैं तो हजारों लोग तो अपने पेट के लिए काम कर रहा होता है दोस्तों, लेकिन हजारों लोग किसके लिए काम कर रहा होता है? उसके मालिक का सपना पूरा करने के लिए काम कर रहे होते हैं।
तो इसीलिए दोस्तों आज वक्त आ चुका है, शेप्स ऑफ बिजनेस का मालिक आप खुद हैं और यहाँ पर आप अपने लक्ष्य बना करके, अपना टीम का लक्ष्य बना करके, अपना टीम के थ्रू से आपको उसको उस काम को सिखा करके, एक सेल्स का यहाँ पर अपना लक्ष्य बना करके आप नियमित रूप से आप उस चीज को मल्टीपल कर सकते हैं, कंपाउंडिंग कर सकते हैं, जिससे यहाँ पर आप आने वाला तीन से चार साल के अंदर अंदर आप वहां तक पहुंच पाएंगे जहां तक आपने है ना सोचा है दोस्तों। जो डायमंड बनना है, दो लाख कैपिंग है, आप तीन से चार साल के अंदर वहां तक पहुंच पाएंगे। तो इसीलिए हम जहां नौकरी कर रहे हैं उसी को ही सिर्फ प्राथमिकता हम देंगे दोस्तों, तो कहीं ना कहीं हम दूसरे का सपना पूरा करने के लिए हम अपना समय लगा रहे हैं। लेकिन आज शेप्स ऑफ बिजनेस के लिए आप सुबह शाम जब भी आपको टाइम निकाल करके, टाइम किसी को नहीं मिलता दोस्तों, समय किसी के पास भी पर्याप्त नहीं है, है ना। हमारे पास भी क्या है, सीमित हमारे पास समय है और उसी समय में से हमको निकाल करके दोस्तों हमको मेहनत करना होगा। यदि आपका सपना है और आप वाकई में डायमंड बनना चाहते हैं और आपको विश्वास है शेप्स ऑफ से मैं डायमंड बन जाऊंगा और बन सकता हूं, तो दोस्तों आपको बार-बार आपको याद दिलाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगा, है ना। आप अपने आप खुद ब खुद आप अपना बिजनेस के लिए शेप्स ऑफ बिजनेस में प्लान भी करेंगे, फॉलोअप भी करेंगे, सेल्स क्लोजिंग भी करेंगे, कमिटमेंट भी करेंगे, आप हर सप्ताह में चेक्स को बनाने के लिए आप फोकस भी करेंगे दोस्तों। तो इसीलिए जरूरी है दोस्तों कि आप जो आज काम कर रहे हो वो काम करिए, लेकिन उसके साथ साथ शेप्स ऑफ बिजनेस में अपना लक्ष्य बनाइए कि मैं यहाँ पर अब मैं ब्रोंज बनने वाला हूं, अगला तीन महीने में मैं यहाँ से सिल्वर बनने वाला हूं, अगला तीन महीने में यहाँ से मैं प्लैटिनम बनने वाला हूं, अगला चार महीने के अंदर, पांच महीने, छह महीने के अंदर मैं यहाँ से गोल्ड बनने वाला हूं। और मेरे टीम में जब गोल्ड बनूंगा, मेरे टीम में इतने लीडर्स होंगे, मैं जब गोल्ड बनूंगा मेरे टीम में पचास ऐसे दमदार एक्टिव लीडर्स होंगे और कम से कम मेरा गोल्ड लेवल पर मैं महीने की इनकम कम से कम लाख रुपए अचीव करूंगा। तो एक लक्ष्य बनाइए दोस्तों आप सभी अपने हिसाब से। यदि आप फ्रेशर हैं तो आप लक्ष्य बनाइए कि मैं ब्रोंज कब पहुंचूं। आप यदि ब्रोंज है तो आप लक्ष्य बनाइए कि मेरे को तीन महीने के अंदर अंदर मुझे यहां से सिल्वर बनना है। यदि आप सिल्वर हो तो आप फोकस कीजिए अगले तीन महीने के अंदर प्लैटिनम बनाने के लिए ना, बनने के लिए। तो इस तरह से जब आप फोकस्ड होते हैं तो आप जब काम करना शुरुआत कर देते हैं तो आप आने वाला तीन तीन महीने में अपना रिकॉग्निशन लेवल को बढ़ा पाएंगे। बड़े सपने देखना एक खूबसूरत आदत है और सपने नहीं देखना सामाजिक बुराई है दोस्तों। आज आप देख सकते हैं दोस्तों, जितने भी लोग पिछले कई सालों से, कई पीढ़ी दशकों से वही लोग दुखी हैं जिनके पास अपना सपना नहीं है, उनका लक्ष्य नहीं है दोस्तों, जिनकी वजह से आज भी उन लोगों का जीवन ऐसा ही संघर्ष भरा जीवन है दोस्तों, जिससे आज खाने के लिए भी पर्याप्त उस हिसाब से पैसा नहीं है, अच्छे कपड़े पहनने के लिए उसके पास पैसा नहीं है, उनको कार खरीदने की इच्छा है लेकिन कार खरीद नहीं पा रहे दोस्तों, है ना। बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाने की उनकी इच्छा है लेकिन वो अच्छे स्कूल में बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहे, है ना। बहुत सारे इस तरह से एक्स वाई जेड खर्चे हैं जो कि आज वो पैसे से पूरा नहीं कर पा रहे हैं। ऐसा क्यों है दोस्तों? क्योंकि हमने कभी भी जिस माहौल में रहा है उस माहौल में रह करके हम सभी ने कभी भी बड़ा सपना कभी देखा ही नहीं दोस्तों। तो इसीलिए बड़े सपने आप यदि शेप्स ऑफ बिजनेस में आने के बाद आप देख रहे हो तो ये बहुत ही खूबसूरत एक आदत है। और सपने नहीं देखना, यदि आप आज आप इतना ज्यादा बोलने के बाद में भी यदि आज आप सपना नहीं देखते हैं तो कहीं ना कहीं हम समाज में हम अपना ना कंट्रीब्यूट करने वाले हैं और ना ही हमारा सपना पूरा होने वाला है। तो हम एक एवरेज लाइफ, एकदम गरीबी वाला जीवन जी करके हम यहाँ से निकल जाएंगे दोस्तों। तो इसलिए आप सभी से दरख्वास्त है, निवेदन है कि आप सभी अपना सपने लिखिए, लिखिए सपने, है ना, और अब सारे उसका पोस्टर चिपकाइए और बार बार उस चीज को सुबह शाम देखिए और उसको स्मरण करते हुए, मन में संकल्प करते हुए आपको काम करना है कि मुझे इसको अचीव करना है, है ना। तो किसी ने ठीक ही कहा है कि यहाँ पर कहावत है दोस्तों कि सफलता उनको नहीं मिलती, नहीं, सफलता उनको मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। तो बिल्कुल ठीक कहा है दोस्तों, यहाँ पर सफलता उन्हीं लोगों को मिलती है वाकई में जिसके सपने बहुत बड़े हैं और उस जिसके सपने बड़े हैं और उसके लिए उसके अंदर में फीलिंग्स है, विश्वास है, तो वो व्यक्ति, व्यक्ति क्या उसके अंदर में हौसला होगा। लेकिन जिसके पास में कोई सपना ही नहीं है तो वो कभी भी उसके अंदर ना हौसला आएगा ना जोश आएगा दोस्तों। तो इसीलिए कहा गया है दोस्तों कि जीवन हमारा मिला है, लेकिन जीवन रूपी जीवन में हमको जीवन में मेहनत करके जीवन में अपना जीवन को बेहतर बनाने के लिए पास हमको एक मौका भी मिला है, लेकिन जब तक आप अपना सपना निर्धारण नहीं करेंगे तब तक क्या है आपका जीवन में कुछ नहीं हो सकता है। तो इसीलिए पंख, पंख होने से भी कुछ नहीं फर्क पड़ता दोस्तों, पंख होने के साथ साथ उसके अंदर में उड़ने का जोश भी होना चाहिए। तो इस तरह से ही हमें सफलता है ना यहाँ पर मिलने के लिए हमारे सपने और हमारा लक्ष्य होना बहुत जरूरी है, जिसके लिए क्या है दोस्तों हौसला हमारे अंदर में होना बहुत ज्यादा जरूरी है और वो हौसला आपको वो आपका सपना देगा दोस्तों। फर्क इससे नहीं पड़ता आप कहां से आए हैं, फर्क तो इस बात से पड़ता है कि आपको जाना कहाँ है। दोस्तों मैं एक चीज बताना चाहूंगा, हम किस पृष्ठभूमि से हैं, हम किसान हैं, हम स्टूडेंट्स हैं, है ना, हम की गरीबी है, हम जो कोई भी एक्स वाई जेड, आज हजारों लाखों तरीके हैं काम करने का, है ना, लेकिन वहां से काम करने के बाद हम आठ आठ घंटा दस दस घंटा इतना मेहनत करते हैं, लेकिन फिर भी हम अपना कभी भी अपना, अपना सपना को पूरा नहीं कर पाए दोस्तों। तो इसीलिए शेप्स ऑफ बिजनेस में आज यहाँ पर आप आए हैं दोस्तों, तो ये फर्क नहीं पड़ता कि आपका अभी कितना बड़ा घर है, कितना ज्यादा पढ़ा लिखा है ये नहीं है, है ना, आप कैसा काम करते हैं। तो आप अपने जो मन में ऐसे विचार हैं कि मैं तो ऐसे घर से हूं, मेरे पास पैसे की दिक्कत है, मैं तो पढ़ा लिखा नहीं हूं, इस तरह का यदि आपका विचार है तो ऐसे विचार को आप छोड़ दीजिए दोस्तों, क्योंकि ये विचार जो है आपको कमजोर कर देगी और आपको हमेशा आगे बढ़ने से आपको हमेशा रोकेगी, आपको डराएगी। तो इसलिए आप सभी से मैं निवेदन करता हूं कि ये फर्क नहीं पड़ता कि आप कहां से आए हैं, क्योंकि आज अजय पंडित सर को आप देख सकते हैं, उनके पिताजी है ना, जो रॉड जो ढलाई होती है है ना, वहां पर फैक्ट्री में उनके पिताजी काम करते थे। सर बोलते हैं कि सर एक सौ रुपये जब हम मांगते थे तो पिताजी दो सौ रुपये होते थे, लेकिन पिताजी कैसे वो उनको दो सौ रुपये देता था? वो कभी भी ये नहीं चाहता था कि जिस तरह से मैं संघर्ष करके अपना जीवन जी रहा हूं, मेरा बेटे को इस तरह का संघर्ष वाला जीवन जीने दे, है ना। तो उनको हमेशा अपना ख्वाहिश अपना आधा किया, लेकिन अपना बच्चों को ख्वाहिश पूरा करने के लिए हमेशा उन्होंने प्रयास किया। उन्होंने पेट आधा पेट खाया, लेकिन है ना पूरा पेट अपना बच्चों को खिलवाया, इस तरह का दोस्तों, सही है। तो लेकिन आज आप बताइए हमारे अजय पंडित सर कहाँ है? शेप्स ऑफ बिजनेस में एक ही कंपनी पर उन्होंने चार साल पहले काम किया तो वो सिल्वर ही थे। तो बहुत सारा गलती होती है दोस्तों शुरू शुरू में, है ना, कहां पर किस तरह से गलती होती है उससे उसका एहसास नहीं होता है। लेकिन चार साल तक वो सर अपना है ना सिल्वर होने के बाद उनको जब एहसास हुआ कि भाई मेरा तरक्की किस लिए नहीं हो रही है, तो उन्होंने फिर जब देखा है ना अपना काम के तरीके को बदला, अपलाइन से बैठ करके उन्होंने काउंसलिंग की, तो उन्होंने फिर एक न्यू आईडी डाली। लेकिन आठ साल के अंदर अंदर बताइए आज इस बिजनेस में क्राउन बना और दस साल के अंदर अंदर इस बिजनेस के अंदर क्राउन एम्बेसडर बन करके पच्चीस से तीस करोड़ की आमदनी उन्होंने अपना जीवन में पाया। आप बताइए आज सेम डेट है, सेम टाइम है, समय सेम है, नक्षत्र सेम है, लेकिन आप बताइए अजय पंडित सर का लाइफ आज लग्जरी हो चुका है। पिछले दस साल पहले उनकी जीवन बिल्कुल गरीबी थी, लेकिन आप बताइए आज कहां से कहां पहुंच गया। तो इसीलिए हमें ये एक संदेश मिलता है दोस्तों कि आज कोई नहीं फर्क नहीं पड़ता दोस्तों कि हम कहां से आए, कैसे परिवार से आए, आज हमारे पास पैसे है कि नहीं है, लेकिन फर्क इससे पड़ता है दोस्तों कि हमको जाना कहाँ है। आने वाला पांच साल बाद, दस साल बाद आपका जो सपना आपने देखा है, बड़े घर, सपनों का घर बनाना, आपका शानदार अपना ड्रीम कार को खरीदना, अपने बच्चों को, परिवार को खुशी देना, देश विदेश की यात्राएं, भरपूर बैंक बैलेंस आपका पास जो है ना, आप ये इच्छा कर रहे हैं, तो ये एक ही जगह है, वो है शेप्स ऑफ बिजनेस। और यहाँ पर अपने बड़ी से बड़ी अपना लक्ष्य को आप निर्धारित कर करके, आप अपना सपनों को देख करके आप जब लगातार आगे बढ़ते जाएंगे और सीखते जाएंगे तो एक दिन जरूर आप वहां तक पहुंच पाएंगे दोस्तों। तो इसलिए बिल्कुल निश्चिंत होकर के आप आगे देख के काम कीजिए। भूतकाल को ज्यादा देख करके हम अपने आप को निराश करने की बजाय हमें जाना कहाँ है उस पर फोकस करके हम काम करेंगे तो बड़े से बड़े हम अचीवमेंट को हम यहाँ से ले सकते हैं। अभी यहाँ पर बता रहे श्री संजय जैन सर कि मेरी पृष्ठभूमि नौकरी थी, वो नौकरी करते थे। जब मैं इस व्यवसाय से जुड़ा था तो मेरे स्पॉन्सर फोन पर पूछते थे कि आपके अगले सप्ताह में सप्ताह होने वाली सेल्स के बारे में कैसे है ना, क्या होगा बताओ। तो भविष्य वक्ता तो हूं नहीं कि भविष्य को देख लूं और बता दूं, फिर भी क्योंकि मैं समर्पित था अपने अपलाइन के प्रति, मैं कुछ नहीं बोलता था और तुरंत आइडिया लगाकर पिछले सप्ताह के सेल्स में जोड़कर बता देता था। दोस्तों शुरू में संजय जैन सर को भी जब उनके अपलाइन पूछते थे कि भाई आप अगला सप्ताह में क्या करने वाले हो, है ना, कितना सेल्स भेजने वाले हो, अपना प्लानिंग बताओ, तो वो कभी भी बता नहीं पाते थे, क्योंकि वो अपना माइंडसेट है ना, GOAL SETTING करना उनको आया ही नहीं है। GOAL SETTING भी बहुत प्रकार का है दोस्तों। कैसे, एक GOAL SETTING क्या है कि आप क्या पाना चाहते हैं, आप कार पाना चाहते हैं, घर पाना चाहते हैं, है ना, भरपूर बैंक बैलेंस चाहिए, आपको लेवल चाहिए, वो तो आपका सपना वहाँ तक पहुँचना आपका हो गया। लेकिन एक गोल होता है आपका कार्य का, काम का। जब आप उस लेवल तक पहुँचने के लिए, उस मुकाम तक पहुँचने के लिए, जब तक उस काम का लक्ष्य नहीं बनाएँगे और उस काम के लक्ष्य पर उस आप ना ईमानदारी से आप मेहनत नहीं करेंगे तो आपको वो रिवॉर्ड नहीं मिलने वाला है दोस्तों। तो इसीलिए संजय जैन सर को जब पूछते थे तो अगला सप्ताह का क्या प्लानिंग है, तो वो जानते ही नहीं थे कि कैसे प्लानिंग बनाए इस तरह से। तो आइडिया लगा करके बता देते हैं कि भाई अगला जो है सप्ताह का ये है, है ना, इतना सेल्स आएगा और फिर फलना फलना मैं जाने वाला हूँ। तो बहुत सारे इस तरह से लोग हैं, अपना सपने का लक्ष्य तो बना लेते हैं, लेकिन जो काम करने का जो लक्ष्य है, वो तरीके हैं, जो टाइम फिक्स है और उसके अनुसार जो एक्शन करनी है, वो सारा चीजें समय पर कर नहीं पाते, जिनकी वजह से दोस्तों बार बार वो सोचते तो है, लेकिन उनका वो सो, सिर्फ सोच तक ही सीमित रहती है और वो एक्टिविटीज कर नहीं पाते हैं दोस्तों। तो इसीलिए आप भी ऐसी गलती ना करें दोस्तों। आप सभी अपना लक्ष्य बना लीजिए, क्योंकि अभी आप देख सकते हैं इकतीस मई तक आपका लक्ष्य है, और जब शुरुआत हुआ चार महीने पहले जिस दिन आपका लंच हुआ टारगेट की, तो उस टाइम चार महीने अभी आप, अभी आपको दिया गया, तो 120 दिन का देख करके सारे लोग ताली बजाए, खुश हुए, सभी लोगों ने मन में लड्डू फूटे कि हाँ इस बार तो टारगेट फाइट करेंगे। लेकिन गलती फिर क्या कर रहे हैं हम, वहीं पर कर रहे गलती, क्योंकि अगला सप्ताह का हमारे पास कोई प्लानिंग नहीं है कि मुझे कहाँ कहाँ जाना है, कितना इन्विटेशन करना है, कितना प्लान करने हैं, और रोज उस पर फोकस करके हम काम नहीं कर पा रहे दोस्तों। तो दोस्तों हमने सपना तो बड़ा बड़ा लिख दिया है ना, आप मतलब यहाँ जाएँगे वहाँ जाएँगे, इतना अचीव करेंगे, इतना पैसे कमाएँगे, लेकिन आप बताइए कि क्या आपने जो एक्शन जो आपने बनाए, एक्शन जो काम, जो कार्य के जो लक्ष्य बनाए हैं, क्या उस हिसाब से क्या प्रॉपर तरीके से आप बना पा रहे हैं? बहुत सारे लीडर से मैं पूछता हूँ कि आपका एक सप्ताह का लक्ष्य क्या है, उनके पास लक्ष्य ही नहीं, अभी भी नहीं लक्ष्य है दोस्तों। आप थोड़ा सा बैठिए, आप अकेले में बैठिए और आप खुद सोचिए दोस्तों कि अगला सप्ताह यदि आप अपना पचास प्लान का लक्ष्य नहीं बनाएँगे तो पर डे का लक्ष्य कैसे होगा, अगला दिन का लक्ष्य कैसे होगा। और आप जब तक आप जो सात दिन में चालीस पचास प्लान का लक्ष्य नहीं बनाएँगे तो आपका डेली प्लान कैसे होगा, और डेली प्लान कम होगा और आपका सप्ताह दिन तक प्लान ही कम होगा तो आपका सेल्स कहाँ से आएगा, आपका चेक कैसे बनेंगे, फॉलोअप कैसे होगा। तो हम सिर्फ उम्मीद तक सीमित हो रहे हैं और हम प्रयास कर रहे हैं, लेकिन प्रॉपर हम लक्ष्य बना करके काम नहीं कर रहे दोस्तों। सही है, जो कि यहाँ पर संजय जैन सर भी क्या है, उनको भी पूछते थे अपलाइन, है ना, कि आपका अगला सप्ताह का प्लानिंग क्या है, लेकिन वो आइडिया लगा के बता देते हैं दोस्तों। उस दिन हम लोगों ने आ, थिंक एंड ग्रो रिच किताब से हम लोगों ने सीखा है दोस्तों कि आइडिया लगा के काम करने वाले लोग कभी भी सफल नहीं होते हैं दोस्तों। जो लोग सफल होते हैं दोस्तों, उनके वो बाय प्लानिंग काम करते हैं। तो हम लीडर्स है, यदि आप अपने आप को कोर मानते हो तो आप अपना प्लानिंग बनाइए, आइडिया लगा के काम मत कीजिए, बार बार एक गलती को मत दोहराइए, है ना। तो इस तरह से दोस्तों, तो हमें अपना एक्शंस का काम करने का हर सप्ताह का जो हमें लक्ष्य भी तैयार करना चाहिए और उसके हिसाब से हमको मेहनत करनी चाहिए। मैं बिल्कुल समझ नहीं पाता था लक्ष्य का मतलब क्या है, लेकिन इस बिजनेस को करते करते पता चला कि यही तो एक अन, है अनाड़ी और खिलाड़ी में। अनाड़ी क्या करता है, केवल गेंद फेंकता रहता है, उसको मान व सम्मान, धन शोहरत सब मिलता है, है ना। वैसे लोग लक्ष्य क्यों नहीं बनाते हैं, अब समझ में आया, है ना। तो अनाड़ी जो है वो तो गेंद फेंकता रहता है, लेकिन जो सफल वो व्यक्ति होता है, जो खिलाड़ी होता है, वो क्या है, वही जबरदस्त तरीके से गेंद को फेंकना और उसको बल्लेबाजी करना सब कुछ उसको आता है, जिनकी वजह से धन शोहरत मान सम्मान वो सब कुछ उनको मिलता है। दोस्तों आज सेप्सअप रूपी एक बहुत बड़ा सिस्टम हमें मिला है। यहाँ पर हम आने के बाद यदि हम बार बार यदि एक गलती को दोहराएँगे तो हम बार बार हमको असफलताएँ मिलती रहेगी दोस्तों। लेकिन हम अपने काम के तरीके को, शैली को थोड़ा बदल करके, अपने सपने का लक्ष्य बना करके, अपने जो काम का मेहनत का जो लक्ष्य बना करके आप डेली रूटीन में आप उस चीज को फॉलो करते हो और खुद को मॉनिटरिंग करते हुए काम करते हैं ना दोस्तों, तो जरूर आप अजय पंडित सर जैसा आठ से दस साल के अंदर में आप ड्रीम लेवल को हासिल कर सकते हो दोस्तों। तो इसीलिए तो ऐसा तो आप बोल नहीं सकते कि भाई अभी मेरे को लक्ष्य पता नहीं है, मेरे को सिखाया नहीं है, चाहे इसको सौ बार मुझे ये ट्रेनिंग करना पड़े, लेकिन मैं आप लोगों को आने वाला दिन में, है ना, लक्ष्य हासिल करने के लिए आप अपना DREAM SET करना, है ना, एक्शंस का जो प्लानिंग सेट करना, ये सारा चीज मैं, है ना, मैं पूरा भरपूर रूप से आप सभी को मैं बताने वाला हूं और आपके अंदर में जहन में डालने वाला हूं दोस्तों। सही है। तो इसीलिए आप कल के दिन में ये मत बोलिए कि सर, है ना, कि मैं, मुझे लक्ष्य बनाना नहीं आता है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि मुख्य कारण क्या है, है ना, कि जो लोग लक्ष्य नहीं बनाते उसका मुख्य कारण क्या है, वे लक्ष्य को महत्वपूर्ण नहीं मानते, क्योंकि ऐसे माहौल में पले बड़े हैं जहां किसी के पास लक्ष्य नहीं रहे हैं, इसलिए वयस्क होने के बाद लक्ष्य की शक्ति से अनजान रह जाते हैं। तो आप देखिए दोस्तों, हम कितने भाग्यशाली हैं कि आज हम सेफ सब बिजनेस में आने के बाद आज हमको लक्ष्य अपना जीवन के सपने के बारे में यहाँ पर एहसास कराया जा रहा है। बहुत सारे लोग अभी भी है कि जीवन में बहुत संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन आज तक भी ऐसे परिवार में, ऐसे एरिया में, वहां पर माहौल में वो पल रहे हैं, बढ़ रहे हैं, जहां पर LAKSHYA NIRDHARAN का कोई वहां पर अता पता नहीं है, कोई सिखाने वाला नहीं है, किसी के पास सपने ही नहीं है, बस ख्याली सपने हैं। तो इसीलिए देख सकते हैं वयस्क होने के बाद भी लक्ष्य की शक्ति से अनजान ही रह जाते हैं। आज कोई ग्रेजुएट स्टूडेंट से आप पूछ सकते हैं, आप अपने क्षेत्र के आप एमबीए स्टूडेंट से पूछिए, है ना, आप उनके पास लक्ष्य पूछिए कि आप, आपका कोई एक महीने का कोई लक्ष्य है, वाकई में दोस्तों लक्ष्य बनाने का तरीका बाहर में कहीं सिखाया नहीं जाता है। तो हम कितने भाग्यशाली हैं कि आज सेफ शॉप जैसे बिजनेस में हम सभी को अपने लक्ष्य के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है। उनको मालूम ही नहीं होता कि लक्ष्य कैसे तय करते हैं। कई लोग हैं, है ना, उनको लक्ष्य क्यों नहीं करते, क्योंकि मालूम ही नहीं कि लक्ष्य कैसे बनाने। लेकिन हम सभी भाग्यशाली हैं और कितने लकी हैं कि सेफ शॉप बिजनेस में हमको लक्ष्य बनाने का तरीका यहाँ पर सिखाया जा रहा है। तो आप सभी सीख चुके हैं, अभी अपना बढ़िया तरीके से लक्ष्य बनाइए और अपना जबरदस्त यहाँ पर इंडिपेंडेंट बिजनेस ओनर है, आप प्लान दिखा दिखाना आपको जानते हैं, आप फॉलोअप करना भी आप जानते हैं, कैसे आईडी बनाना वो भी सीख सकते हैं और हंड्रेड परसेंट लीडर बन करके अपने सपने के लिए अपने आप को फील्ड में झोंक दीजिए दोस्तों। तीसरा नंबर है जो लक्ष्य नहीं बनाते हैं वे है वे असफलता से डरते हैं। वो लोग सोचते हैं कि भाई मैं लिख तो लूंगा और लिखने के बाद यदि मैं असफल हुआ तो, इस तरह से दोस्तों कि हमारा फीलिंग्स, हमारा जो डर है, वो डर से हम क्या है, हम कभी लक्ष्य बनाते ही नहीं है। और चौथा नंबर जो पॉइंट्स है, उन्हें अस्वीकृति का डर होता है। अगर सफल नहीं हुए तो लोग आलोचना करेंगे या हंसी उड़ाएंगे, है ना। कई लोग बोलते हैं, कई से मैंने पूछा है कि दोस्त आपका सपने है, बोला सपने तो है हाँ, तो थोड़ा बता सकते हो क्या है सपना, तो बोलते हैं वो सीक्रेट है, मैं बताऊंगा नहीं। असल बात ये पता चली दोस्तों कि लोग, मैक्सिमम लोग क्यों सीक्रेट रखते हैं, जानना चाहते हैं? अधिकतर लोग सीक्रेट इसीलिए रखते हैं दोस्तों कि हम अपने जीवन में जीवन में बहुत बड़ी उपलब्धि तक वहां पहुंचना चाहते हैं, वहां तक अचीव करना भी चाहते हैं, लेकिन वास्तविक रूप में हम अपना जीवन में, अपना लाइफ में सेल्फ डिसिप्लिन को फॉलो हम कर नहीं पाते हैं। सपना लिख दिया लेकिन हमारा डेली रूटीन उस तरह का हम उस चीज को फॉलो नहीं करते हैं और हम प्रयास नहीं करते हैं, तो हम सपना तो लिख दिया अकेले में, किसी को हम दिखा नहीं रहे, लेकिन आने वाला चार साल पांच साल निकलने के बाद, दस साल निकलने के बाद भी उसका सपना पूरा होता नहीं है दोस्तों। और नहीं होता है तो क्या है, किसी को पता नहीं है, किसी को बताया तो है नहीं, तो उसको क्या है, वो उसको लगता है कि भाई मैंने सपना तो लिखा है लेकिन मेरा पूरा नहीं तो क्या हुआ, किसी को मालूम नहीं चला, है ना, तो मैं अपना क्या है थोड़ा सा बेइज्जती से मैं बच गया। तो अपने आप को इज्जत बचाने के लिए, ताकि मैंने लिख दिया वो पूरा नहीं हुआ तो कल मेरा मजाक उड़ाएंगे, इसीलिए वो कभी भी अपना लक्ष्य को बताना नहीं चाहते दोस्तों। और यही कारण है दोस्तों कि जाने अनजाने में आदमी अपने लक्ष्य को बताता नहीं है और बहुत सारी गलतियां करता है दोस्तों, जिनकी वजह से उसका सपना पूरा हो चाहे ना हो, फिर वो हार मान लेता है, चाहे किसी को पता ही नहीं चलता कि भाई इसका सपना था भी नहीं था। लेकिन हम सभी कितने लकी है दोस्तों कि हम सभी यहाँ पर सिखाया जा रहा है कि हमें अपना सपने को निर्धारित करना चाहिए, लिखना चाहिए, बताना चाहिए और उसके लिए तैयारी करना चाहिए और हमें मेहनत करना चाहिए और उस चीज को हम अचीव कर सकते हैं। क्योंकि हमने चारों दिशा में बता दिया है तो हमको वो पूरा करके भी दिखाना होगा। तो कमिटमेंट इसी को बोलते हैं दोस्तों, कमिटमेंट कर करके उस चीज को पूरा करने की हम आदत डेवलप करते हैं। और जो लोग अपना लक्ष्य को बना करके अपने दोस्त को, यारियों को, सबको बता करके और अपने आप को बार बार याद दिला करके उस चीज के पीछे भागता है, उसका लक्ष्य सपने जरूर पूरा होता है दोस्तों।
आप अपने लक्ष्य बनाकर तीन प्रतिशत लोगों में शामिल हो सकते हैं। मार्क मैकमेक ने अपनी पुस्तक what they don't teach you Harvard business school में उन्नीस सौ उनहत्तर, है ना, और उन्नीस सौ उनासी में होने में जो है आपका हार्वर्ड के एमबीए ग्रेजुएट से पूछा गया, क्या आपने अपने भविष्य के लिए स्पष्ट लिखित लक्ष्य तय किए हैं और उन्हें हासिल करने का की योजना बनाई है? तो पता चला कि सिर्फ़ तीन प्रतिशत ग्रेजुएट्स के पास ही लिखित लक्ष्य और योजना थी और तेरह प्रतिशत के पास लक्ष्य तो थे लेकिन उन्होंने लिखे नहीं थे। चौरासी प्रतिशत के पास स्पष्ट लक्ष्य नहीं थे, सिवाय इसके कि बिज़नेस स्कूल से जाने के बाद गर्मियों का आनंद लेंगे। सही है। तो दस साल बाद 1900 जो आप उनासी में शोधकर्ताओं ने उस क्लास के सद, है ना, आप सदस्य के दोबारा संपर्क किए, उन्होंने उन, उन्होंने पाया कि जिन तेरह प्रतिशत के पास लिखित लक्ष्य थे, है ना, वे लक्ष्य न बनाने वाले चौरासी चौरासी परसेंट विद्यार्थियों से औसतन दो गुना कमा रहे थे, दो गुना ज़्यादा कमा रहे थे। लेकिन उनमें से सबसे आश्चर्यजनक की बात तो यह थी कि हार्वर्ड छोड़ते वक्त जिन ग्रेजुएट्स के पास स्पष्ट लिखित लक्ष्य थे, वे सभी बाकी, है ना, संतानवे प्रतिशत से औसतन दस गुना ज़्यादा कमाई कर रहे थे दोस्तों। तो हमें यहाँ पर सीखने की आवश्यकता है कि जो लिखित में जो लक्ष्य लिखते हैं वो ज़रूर अपना सपने तक, अपना वहाँ तक पहुँच पाते हैं, जो कि तीन प्रतिशत जो स्टूडेंट ने अपने लाइफ में केयर करके दिखाया। तो दोस्तों हम भी वही कैटेगरी में हम आज आ सकते हैं। इन लोगों के मामले में इकलौता फर्क स्पष्ट।